पो जाओ आटरीजमर्डेनिश तो आज आज हम बात करेंगे Marvel DC से रिलेटे काफी कमाल के अप्डेट के बारे में साथी साथ बात करेंगे कुछ एपडेट के बारे में तो वीडियो को पूरा देखेंगे अप्डेट काफी साथ कमाल के हैं तो सबसे पहले अभी हाली में कुछ behind the scene images आई हैं जो की officially आई है total film magazine की तरब से तो ये काफी कमालगी लग रही है जिसमें के मैं हल लेकुन action में और camera के पीछे दिखाई दिखाई दे रही है अगर आपको ये images डाउनलोड करनी है तो आप मेरी tutor account से जाके डाउनलोड कर सकते हो अब बात करते हैं Bollywood अपडेट के बारे में तो KGF chapter 2 का officially first look 21 December को launch होगा जो कि शांगो 5 विच के 45 मिनट वे होगा तो काफी कमाल का अपडेट होने वाला है और देन में सबसे जदा इसके लिए excited हूँ केविन फाइगी ने भी हाली में releasing date launch करी थी phase 4 की उनकी movie के नाम नहीं बताय थी तो उन्होंने बता है कि ये कामी underway में चल ला है और आने वाले event में हम उन movies के नाम भी rebuild कर देंगे Power Ranger officially reboot हो रही है जिसमें कि cast, stories, सब कुछ नया होगा और ये movie की costume भी change कर देंगे तो देखते हैं कि इसका क्या update आता है आने वाले future में Thor के director ने confirm कर दिया है कि वो Ragnarok से बड़ी Thor 4 को बनाएंगे यांकि cast में, character में, story में, हर लेविल में ये movie बड़ी होने बाली है Zola officially return हो रहे हैं Falcon and the Winter Soldier में जुकि काफी कमाल के पागल सैंटेस हैं जुकि computer digital coding द्वारा हमें परिशान करेंगे Falcon and the Winter Soldier में Sazam 2 officially confirm हो चुके April 1, 2022 को जिसमें कि हमें Black Adam भी देखने को मिल सकता है और साथे साथ इसी साल एक और movie confirm हो गई है Flash जो कि July 1, 2022 को launch होगी यानि कि हमें दो movie देखने को मिलेगी पर नई तीसरी movie भी देखने को मिलेगी जो कि होगी Aquaman 2 जी हाँ, जो कि December 16, 2022 को launch होगी यानि कि DC की तीन upcoming हमें movie देखने को मिलेंगी 2022 में तो मैं तो काफी जादा excited हो गया हूँ DC के लिए और अब बात करते है Captain America की Officially Age के बारे में जो कि confirm हो गया Avenger Endgame की एक स्क्रिप्ट से जो की है 112 साल जी हाँ, अभी हाली में confirm होगा है और कैसी लेंग की भी Age confirm हो जो की है जो की Avenger Endgame के टाइम करीब 14 साल गी थी तो ये स्क्रिप्ट से पता चलाए और अफिशली अपडेट बाद में आ जाएगा जब लॉंच होगा Totem Film Magazine ने अपने front cover पर B.O.P. को दिखाया है यानि कि बड़ सो पहरी जो की काफी कमागा लोग लाए और अगर आपको ये भी download करने है Full HD में तो आप मेरे ट्यूटर अकांट से जाके download कर सकते हो अब बात करते हैं Netflix की TV सीरीज के बारे में तो यू इसका finally second season भी हिंदी में dub हो चुका है और ये releasing के लिए तयार है तो इंतिजार करिए 26 December को Netflix पे UK second season का जो की हिंदी में लाँच होगा अब जोकर का एक test footage आईए सामने है जो की society squad की है और काफी कमाल का खतारनाग लग रहा है ये पहली footage थी जो की starting में उन्होंने रिविल्ड करी है Top Gun फाइनली हिंदी में release होगी आपको पहली चीज में clear कर दूँ और इसका हिंदी trailer भी लाँच हो चुका है आप जाके देख सकते हो Star Wars जो की एक काफी कमाल की movie होने वाली है और इसके करीब दसमा episode भी आएगा feature में और इसका एक international push law लाँच करा है जो की काफी कमाल का लग रहा है अब बात करते हैं गुमेल नंजानिय के बारे में उन्होंने अभी हाली में एक नई पिक डाली है जो की काफी जादा जवड़ज़स से लग रही है और इसी जी रिलेटिव एंड में अपडेट भी आया का थनाग जैंडर कट की एक BTC मेज आई है जो की है Bruce Bane की कार जिसमें की Flash और Batman बैटे हुए थे आपको याद होगा यह वाला सीन जश्य लीग में दैन उसी के साथ Monica कितनी बड़ी हो चुकी है अपने ने Captain Marvel मूवी में देखा था और वो Sword की एक Agent भी है और Sword क्या है तो उसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा और साथी साथ Scarlet Witch का नया लोक आया है जो की WandaVision सीरीज की है तो काफी कमाल की लग रहे हैं ये लोक और काफी ज़ादा परिशान भी लग रहे है Bunty Bubly 2 कंफाम हो चुकी है जिसमें कि हमारे गली बॉय शेर आया है मेरे साथ से परसाही लग रहा है Chris Sivans ने अभी हाली में एक मेज डाली है उनका डॉक स्नोफोल को देख रहा है महापे तो बरप पड़ रही है और इंडिया में ठंड पड़ रही है तो काफी ज़ादा अजीब सा लग रहा है अभी हाली में एक नई BTC में जाई है जो की है बकी बांस की तो उनोंने अपना गुल्डन आर्मर पैन रखा है बले वो एक अपने टैप का है पर फैलका इंडर इंडर सोल्चर में तो ये आर्मर की तरब से दिखाए जाएगा Daybreak जो की एक Netflix की TV सीरीज है इसका सेकंड सीजन कैंसल कर दिया अब क्यों कराए ये तो पता नहीं पर मैंने इसके 5 सीजन देखे थे जो की जॉंबी से रिलेटे में और काफी ज़्यादा अच्छी है Bill and Ted जो की काफी कमाल की है और थोड़ी अजीब टैक्यों कॉमेडी मूवी है मैंने इसके दौनों पार्ट देख चुका हम जो की हिंदी में भी है तो आप देख सकते हो इसका थर्ड पार्ट की कुछ ब्याइंडर सीन इमेजिस आई है जो की काफी कमाल की लग रहे है और इसका भी ट्रेलर लाँच होने नजदीक है तो काफी कमाल की मूवी होने वाली है तो ये इसका थीसरा पार्ट है टोटल फिल मैगजी ने जेम्स वांड की भी एक इमेज लाँच कर लिए तो काफी कमाल का लग रहा है ये लोग और अब इसके बाद जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे है वो क्यूट कर दे है क्योंकि आने वाल अपडेट काफी खता ना कोगा क्यूट प्लेस का ओफिचली एक नया इमेज आई है सामने जो की काफी कमाल की लग रही है और इसका ट्रेलर इस्टार वार्ट के साथ थेटर में लाँच होगा देन जेम्स गर ने अभी हाली में क्रिस्मिस पर सभी केरेक्टर को रखकर क्रिस्मिस सेलिविट करा है तो इससे पता चल जाते है कि कौन कौन से केरेक्टर होंगे थेनोस का अल्टरनेट हेलमेट डिजान आया सामने जो कि काफी कमाल का लग रहा है और देन ये अन्यूस था यानि कि मूवी में यूस नहीं करा गया अब कुमेल नंजानिया ने जो इमेज दा ली थी तो पोन हब ने अफिशली मस्कुलर मैन की केटिकरी में उनका फोटो डाल दिया है तो ये बहुत बड़ी लेवल की बात है और ये ही बो अपडेट था जिसके बारे मैं आपको बता रहा था तो गाईस देखते हैं कि ये इमेज का बढ़ती है पोन अप से और इसके उपर केस भी हो चुका है और बहुत बड़ी बात चले है ये इसके से रिलेटेव तो गाईस आचले बस इतना ही तो कैसा लगा अफडेट कैसा लगा वीडियो अगर आप ये वीडियो यूटूब पे देख रहें को सब्स्राइब करें फेस्बुक पे देख रहें पेच को लाइक करें रिवी में आपको बड़ी पसंद आते को पिलिए लाइक में शेक करें जोबन इस वीडियो नहीं देख या दोस्त पे थौर के हाथ मारो या पेर मारो पर ओर कुछ मत मानना बाबाई चारों